यह कहानी एक खूबसूरत औरत की है, जिनका नाम प्रभा देवी था। वह एक प्राइमरी स्कूल टीचर थी। ये बात 1960 के वक्त की है, जब देश में छुआछात पूरी तरह छाया हुआ था। प्रभा देवी स्कूल पढ़ाने जाती थी, लेकिन उस स्कूल में आए बच्चों को हाथ नहीं लगाती थी। यहाँ तक कि बच्चों को सख्त हिदायत दी थी कि वह मैडम से एक फीट की दूरी से बात करें। उनकी किताबों तक को वह हाथ नहीं लगाती थी। स्कूल के अलावा उनके घर में भी कुछ इसी तरह के नियम थे। साथ ही वह बहुत सुंदर थी और उन्हें सुंदर दिखने वाले महिलाओं से दोस्ती करना बहुत पसंद था। साफ सफाई से रहना प्रभा देवी को बहुत पसंद था। वो बिस्तर पर एक भी सिलवट देखना पसंद नहीं करती थी। यहाँ तक कि छोटे छोटे बच्चों को भी वो प्यार तो बहुत करती थी, उन्हें तोहफे देती थी, खाने की अच्छी अच्छी चीज़ें देती थी, दिल से दुआ भी देती थी, पर उन्हें कभी अपनी गोद में नहीं बैठाती थी और ना ही अपने बेड पर, क्योंकि उन्हें हमेशा बच्चे के गंदे कर देने का डर होता था। वक्त बीता, जब प्रभा देवी की उम्र सत्तर वर्ष हुई, उनके पास उनकी एक बेटी रहती थी। अब प्रभा देवी को एक बहुत बुरी बीमारी हो गई थी। ना वो चल सकती थी, ना किसी के सहारे के बिना एक करवट बदल सकती थी और उनका शरीर दुर्बल हो गया था, जिसे देखकर कोई भी डर जाए। उनकी बेटी उनकी पूरी सेवा करती थी, पर फिर भी कई बार प्रभा देवी जी कई घंटों गंदगी में पड़ी रहती थी। जिन नौकरों से प्रभा देवी अपने आप को दूर रखती थी, आज वो उनके सहारे के बिना एक पल नहीं रह सकती थी। प्रभा देवी दिल की बुरी नहीं थी, पर जीवन में जिन बातों को लेकर वह सबसे ज़्यादा चिढ़ती और अनजाने में ही सही पर दूसरों का दिल दुखाती थी, बुढ़ापे में उन्हें इन बातों को जीना पड़ा।
दोस्तों, इस कहानी की यही शिक्षा है, इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि वक्त कभी समान नहीं रहता, वक्त के साथ सब कुछ बदल जाता है, लेकिन अपने व्यवहार को इस तरह रखें कि कभी भी वक्त के आगे आपको झुकना ना पड़े। कहते हैं, इंसान जिस चीज़ से भागता है उसे उसका सामना करना पड़ता है। इसलिए कभी किसी चीज़ से घृणा ना करें और शारीरिक सुंदरता कभी नहीं टिकती, ना उस पर अभिमान करना चाहिए और ना ही किसी को इसके लिए रूप के लिए कोसना चाहिए। तो दोस्तों, कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस कहानी से एक सीख लें कि वक्त हमेशा एक जैसा नहीं होता है, वक्त हमेशा बदलता रहता है, इसलिए हमें वक्त के साथ चलना चाहिए और घृणा किसी से नहीं करनी चाहिए और सुंदरता स्थायी नहीं होती है, इसलिए दोस्तों हमें अपनी सुंदरता पर भी घमंड नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, कहानी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।